नमस्कार दोस्तों, study with Santosh YouTube educational channel पर आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, हम आपके लिए जो ये लेक्चर सीरीज स्टार्ट कर रखी है, आज उसका पांचवा पार्ट लेकर आए हैं। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस सेक्शन में हम कंप्यूटर और इंग्लिश सेक्शन को करेंगे। तो जो पहला क्वेश्चन है वही है, प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग हैं। तो प्रोसेसर जो होता है हमारा सीपीयू, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, उसी का एक नाम क्या है, प्रोसेसर। तो प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग कौन से हैं? तो प्रोसेसर में तीन चीज़ें होती हैं। एक तो अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होती है, दूसरा कंट्रोल यूनिट होती है और तीसरा होते हैं रजिस्टर। ठीक है, ये तीन चीज़ें इसके अंदर होती हैं। तो arithmetic logic unit, control unit और रजिस्टर हमारा ऑप्शन ए में ही दिए गए हैं। तो रैम नहीं होती है इसके अंदर, रैम एक्सटर्नली इससे अटैच्ड होती है प्रोसेसर से। कैसे मेमोरी भी बाहर होती है इससे, कंट्रोल यूनिट और रजिस्टर होते हैं। रैम, रोम और सी डी रोम ये तो तीनों ही प्रोसेसर से बाहर होते हैं। तो प्रोसेसर में या सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जो होती है उसमें A L U, control unit और रजिस्टर होते हैं। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर एक पिक्चर दी गई है, उसके माध्यम से समझा देते हैं आपको रजिस्टर कैसे काम करते हैं। देखो, ये हमारा सीपीयू है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। इसके अंदर क्या क्या होता है? एक तो होता है कंट्रोल यूनिट, ठीक है, दूसरा होता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, जो अर्थमेटिक कैलकुलेशन, तार्किक गणनाओं को करने के लिए यूज किया जाता है। और तीसरे होते हैं रजिस्टर, ठीक है, डिफरेंट टाइप टाइप के ये रजिस्टर होते हैं। एक मेमोरी एड्रेस रजिस्टर होता है, दूसरा मेमोरी डाटा रजिस्टर होता है और अदर रजिस्टर भी इसके अंदर होते हैं। अच्छा, काम क्या कैसे करता है ये? जैसे मान लिया आपको प्रोसेसिंग के लिए मेमोरी से कोई डाटा चाहिए, ठीक है, मेन मेमोरी से डाटा किसके माध्यम से आएगा? बस के माध्यम से आएगा। एड्रेस बस के क्या लेके आएगी? एड्रेस ले, लेके आएगी। डाटा बस डाटा लेके आएगी उस एड्रेस का, और कंट्रोल बस क्या करेगी? इनको कंट्रोल करेगी, ठीक है। तो एड्रेस बस जो डाटा लेकर आएगी वो क्या करेगी? एड्रेस रजिस्टर में देगी लाके। जो डाटा मेमोरी से लाकर क्या करेगी? एड्रेस बस के अंदर देगी, रजिस्टर के अंदर देगी। उसी प्रकार से जो डाटा बस है वो डाटा क्या ले, ले आकर कहाँ देगी? डाटा रजिस्टर के अंदर। और वो रजिस्टर फिर कनेक्टेड रहेंगे अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट और कंट्रोल यूनिट से, ठीक है। तो जैसे ही कंट्रोल यूनिट को कोई मेमोरी या डाटा चाहिए तो वो क्या करेगा? मेमोरी से न लेके रजिस्टर से मांगेगा और रजिस्टर मेमोरी से लेगा और वहाँ पर अपने पास रख लेगा। देखो, सिंपली हम कह सकते हैं, देख जैसे बचपन में हम पढ़ा करते थे तो हम रजिस्टर रखते थे ना अपने, वही रजिस्टर हैं ये। मतलब डाटा को सेव कर लेते हैं अपने अंदर, डाटा को क्या कर लेते हैं? सेव कर लेते हैं।
और मेमोरी से लेके, ठीक है, मेमोरी से लेके डाटा को सेव कर लेते हैं। और जब, जब अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट को या कंट्रोल यूनिट को डाटा चाहिए होता है तो ये डाटा प्रोवाइड करा देते हैं। यही इन रजिस्टर का काम है। अलग-अलग रजिस्टर हैं, ये मेमोरी के एड्रेस के लिए रजिस्टर है, ये डाटा के लिए रजिस्टर है, ठीक है। और ये तीनों चीज़ें किस में होती हैं? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट में होती हैं। A L, A L U, control unit और दूसरे तीसरे क्या हैं? रजिस्टर। और ये सब किससे कनेक्टेड होते हैं? मेन मेमोरी से कनेक्टेड होते हैं। किससे? एड्रेस बस से, डाटा बस से, और तीसरी होती है कंट्रोल बस। कंट्रोल बस क्या करती है? पूरे प्रोसेस को कंट्रोल करती है। प्लस अगर हमें रीड राइट करना है मेमोरी के अंदर तो ये जो बस है ये तो एड्रेस ले जा सकती है, ये डाटा ले जा सकती है, एडिट नहीं कर सकती। एडिट करने का काम कौन करती है? कंट्रोल बस करती है। अगर उसमें मेमोरी के जो डाटा है इसमें कोई चेंज करना हो तो वो कंट्रोल बस की सहायता से किया जाएगा, ठीक है। ये प्रोसेस है इसका सारा। तो arithmetic logic unit, control unit और रजिस्टर किसके अंदर होते हैं? प्रोसेसर के या सीपीयू के अंदर होते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सबसे बड़ा, सबसे तेज और सबसे महँगा कंप्यूटर है? ठीक है, तो सबसे बड़ा, सबसे तेज और सबसे महँगे कंप्यूटर की बात जहां पर आ जाए, आप बिना देखे सुपर कंप्यूटर पर आंसर लगा सकते हैं। सुपर कंप्यूटर सबसे बड़ा होता है साइज में, सबसे तेज होता है और सबसे महँगा होता है। सबसे पहले 1964 में सुपर कंप्यूटर को बनाया गया था, ठीक है, जिसका नाम था C D C double six double zero. देखो आपसे पूछ सकते हैं डायरेक्टली पहला सुपर कंप्यूटर कब बनाया गया? 1964। क्या नाम था उसका? C D C double six double zero. उसके बाद क्या कर सकते हैं, भारत का पहला सुपर कंप्यूटर कब बना? 1991, उन्नीस सौ इक्यानवे। और उसका नाम क्या था? परम। परम सुपर कंप्यूटर था। किसने बनाया था वो? सी डैक कंपनी ने बनाया था, सी डैक। और सी डैक की फुल फॉर्म भी पूछ सकते हैं, centre for development of advance computing, ठीक है, centre for development of advance computing, ये सी डैक की फुल फॉर्म है। पर्सनल कंप्यूटर जो हमारे घरों में होते हैं, इसकी शॉर्ट फॉर्म क्या होती है? पीसी। पीसी को क्या कहते हैं? Personal computer. ये भी पूछ सकते हैं पीसी की फुल फॉर्म क्या है, ठीक है। लैपटॉप पोर्टेबल होते हैं जिनको आप बैग में रख के ले जा सकते हो। लैपटॉप तो आप सभी ने देखा ही होगा, ये भी एक टाइप का पर्सनल कंप्यूटर है, ठीक है। मिनी कंप्यूटर, मिनी कंप्यूटर क्या होते हैं? सूटकेस टाइप के होते हैं, ठीक है, सूटकेस टाइप के होते हैं। और जैसे वीआईपी सुरक्षा वगैरह के लिए इसमें मिनी कंप्यूटर का यूज किया जाता है। और मिनी कंप्यूटर में एक चिप लगाने से ये सुपर मिनी कंप्यूटर बन जाता है, सुपर मिनी कंप्यूटर, ठीक है।
और वो कौन सी चिप है, उसका नंबर क्या है, ये आप कमेंट करके बताएँगे। मैंने आपको पहले भी पढ़ाया है और इस वीडियो के लास्ट में भी मैं आपको बताऊँगा। उससे पहले कमेंट करके बताएँ कि मिनी कंप्यूटर में किस नंबर की चिप लगाने से, कौन सी सुपर चिप लगाने से वो सुपर मिनी कंप्यूटर बन जाता है। पाँच अंकों की है वो संख्या। आप कमेंट करके बताइए जल्दी से, ठीक है? लास्ट में मैं आपको मैं बताऊंगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, डगलस सी एंजलवर्ट ने स्टैनफोर्ड रिसर्च लेबोरेटरी में माउस का आविष्कार कब किया था? देखो, डगलस सी एंजलवर्ट ने क्या किया था? सबसे पहले तो माउस का आविष्कार किया था। पहला क्वेश्चन तो यही है कि माउस का आविष्कार किसने किया था? डगलस सी एंजलवर्ट। ये आपको याद रखना है, डायरेक्टली पूछ सकते हैं। या डगलस सी एंजलवर्ट ने क्या आविष्कार किया था, कहाँ किया था? स्टैनफोर्ड रिसर्च लेबोरेटरी में, ठीक है। कब किया था? 1977, 1977 में डगलस सी एंजलवर्ट ने माउस का आविष्कार किया था स्टैनफोर्ड रिसर्च लेबोरेटरी में, ठीक है। अब देखो माउस की वर्किंग क्या होती है। माउस के अंदर मेनली तीन चीज़ें होती हैं। एक तो होता है लेफ्ट साइड का बटन, एक होता है राइट साइड का बटन, और एक होता है बीच में जो मतलब सर्कल टाइप का होता है ऊपर की तरफ उभरा हुआ, ठीक है, एक ये बटन होता है। अच्छा, जैसे ही आप लेफ्ट टाइप के जो बटन है उसको दबाते हो तो इसमें क्या साउंड आती है? क्लिक की साउंड आती है, क्लिक। उसी प्रकार से राइट में भी क्लिक की साउंड आती है। तो इसको दबाना लेफ्ट क्लिक कहा जाता है और इसको दबाना राइट क्लिक कहा जाता है, ठीक है। लेफ्ट क्लिक से क्या होता है? लेफ्ट क्लिक से क्या होता है, किसी भी ऑब्जेक्ट पर आप जैसे ही आप इसको मूव करोगे तो जो कंप्यूटर है उसमें आपका क्या करेगा, कर्सर मूव करेगा साथ ही साथ। तो किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर आप, अगर आप कर्सर को ले जाकर लेफ्ट क्लिक करते हो तो वो क्या हो जाता है, एक लेफ्ट क्लिक में वो क्या हो जाता है, सिलेक्ट हो जाता है। और सिलेक्ट होने के बाद उसका कलर कैसा हो जाता है, ब्लू कलर हो जाता है, ठीक है। ये क्वेश्चन में पूछ सकते हैं कि लेफ्ट कौन सा क्लिक सिलेक्ट करने के लिए यूज किया जाता है, लेफ्ट क्लिक। लेफ्ट क्लिक किसी ऑब्जेक्ट पर प्रेस करने के बाद उसका कलर कैसा हो जाता है, ब्लू हो जाता है। और इसका दूसरा नाम क्या है, ओके। ओके बटन सामान्यतः कौन सा है, लेफ्ट क्लिक, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। राइट क्लिक क्या करता है, राइट क्लिक अगर आप किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर जाके करते हो तो वो उस ऑब्जेक्ट की क्या दिखा देगा, सारी की सारी प्रॉपर्टीज दिखा देगा, प्रॉपर्टीज, ठीक है। प्रॉपर्टी देखने के लिए राइट क्लिक को हम करते हैं, या यूँ कह सकते हैं कि प्रॉपर्टी देखने के लिए माउस का कौन सा बटन दबाया जाता है, राइट क्लिक। और जो स्क्रॉल व्हील है वो जिस भी पेज के ऊपर हम होते हैं, मान लिया किसी वेब पेज के ऊपर हैं, तो वो उसको स्क्रॉल करने में सहायता करता है, ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, इसमें ले जाने में सहायता करता है, ठीक है। ये स्क्रॉल का काम है। तो डगलस सी एंजलवर्ट ने स्टैनफोर्ड रिसर्च लेबोरेटरी में 1977 में माउस का आविष्कार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थायी स्टोरेज डिवाइस कौन सी है? निम्नलिखित में से कौन सी डिवाइस है वो स्थायी स्टोरेज के लिए है? मॉनिटर, मॉनिटर तो एक आउटपुट डिवाइस है, ये स्थायी स्टोरेज थोड़ी है, ठीक है। रैम ये वोलाटाइल है यानी अस्थायी है, ये तो अस्थायी स्टोरेज है। जब आप काम कर रहे होते हो तो सारा डाटा रैम में रहता है। जैसे अब, अब आप ये वीडियो देख रहे हो तो जो ये वीडियो की प्रोसेसिंग हो रही है सारी कहाँ हो रही है? रैम में हो रही है। जैसे ही आप इसको बंद करोगे, मोबाइल को बंद करोगे, सारा का सारा डाटा इससे उड़ जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप कौन सा वीडियो देख रहे थे। कैसे मेमोरी, कैसे मेमोरी सीपीयू, ठीक है, और मेन मेमोरी के बीच में लगी होती है ताकि ये तेज़ी से प्रोसेस कर सके डाटा को। जो ज़रूरी डाटा होता है उसको बार बार लेने की बजाय कैसे मेमोरी स्टोर कर लेती है, उससे हमारी सीपीयू की जो प्रोसेसिंग है वो फास्ट हो जाती है। या यूँ कह सकते हैं कि कैसे मेमोरी बहुत फास्ट मेमोरी है और ये ज़्यादा बड़ी भी नहीं होती लेकिन महंगी होती है। ये, ये चार या पाँच एम बी के करीब की होती है, चार पाँच एम बी बहुत छोटी होती है, ठीक है। अगर आप इस वीडियो का साइज़ देखो जो आप देख रहे हो तो कम से कम सौ दो सौ एम बी का आराम से होगा। तो ये चार पाँच एम बी के साइज़ की होती है। कैसे मेमोरी काफ़ी फास्ट होती है, ये सी पी यू और मेन मेमोरी के बीच होती है। तो ये भी स्थायी नहीं है, जैसे ही आप बंद करोगे कंप्यूटर को इसका डाटा भी उड़ जाएगा, ठीक है। इसके बाद आती है हार्ड डिस्क। हार्ड डिस्क स्थायी मेमोरी है और ये जो होती है हमारे कंप्यूटर के अंदर, अगर आपने कंप्यूटर कभी चलाया है तो माई कंप्यूटर के अंदर जो सी फोल्डर होता है जिसके अंदर सारे प्रोग्राम रहते हैं, इंस्टॉल्ड रहते हैं, वो मेमोरी है ये हार्ड डिस्क। इसकी कैपेसिटी डिफरेंट डिफरेंट हो सकती है, सौ जी बी, दो सौ जी बी, पाँच सौ जी बी, हज़ार जी बी, यानी एक टेराबाइट, एक हज़ार चौबीस जी बी भी हो सकती है। आजकल दो टेराबाइट, पाँच टेराबाइट तक के कंप्यूटर आने लगे हैं, ठीक है। ये जो मेमोरी होती है, स्थायी स्टोरेज कौन सी डिवाइस है? Hard disk. ये हार्ड डिस्क की इमेज दिखाई गई है आपको, जो कंप्यूटर खोल के अगर देखोगे आप तो एच डी डी मेमोरी मिलेगी, ये हार्ड डिस्क होती है, स्थायी स्टोरेज है। ये इसकी ओपन पिक्चर है। हार्ड डिस्क अंदर से कैसी दिखाई देती है, ऐसी दिखाई देती है। इसके अंदर ये रीड राइट लगा होता है, ये रीड और राइट कर सकता है डाटा को, और काफ़ी तेज़ी से, फास्ट से, काफ़ी तेज़ी से क्या करता है, रीड राइट करता है इसके ऊपर। ये जैसे ऐसे मूवमेंट करता है, ऐसे से ऐसे, और ये ये सर्कल में घूमती रहती है ऐसे, ठीक है। और इसकी कैपेसिटी आप अपने हिसाब से एक टेराबाइट, दो टेराबाइट जितना भी चाहो ले सकते हो।
इसके अलावा ये खुली नहीं होती, इसी फॉर्मेट में मिलती है कंप्यूटर के अंदर, बंद आती है बिल्कुल। तो बाहरी आवरण या धूल वगैरह से भी सेफ रहती है, तो ये काफ़ी लंबे समय तक चलती है। अगर इसमें खरोंच नहीं लगेंगी, खरोंच नहीं लगेगी तो लगातार चलती रहेगी, क्यों? ठीक है, ये है हार्ड डिस्क, ये कंप्यूटर के इंटरनल स्टोरेज है। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सी, बेसिक, कोबोल और जावा भाषाओं के उदाहरण हैं। जो हमारी सी कंप्यूटर की भाषा है, बेसिक है, कोबोल है और जावा है, ये कौन सी भाषा है? हाई लेवल लैंग्वेज है, H L L, high level languages. ठीक है, शुरुआत में कंप्यूटर में लो लेवल यूज की गई थी जब कंप्यूटर शुरू में यूज किए गए। और कंप्यूटर क्या, कंप्यूटर भाषा थोड़ी है कोई, कंप्यूटर तो कंप्यूटर है। और प्रोग्रामिंग, सिस्टम प्रोग्रामिंग, जो सिस्टम को प्रोग्राम करने के लिए लैंग्वेज होती है वो वो तो बिल्कुल भी नहीं है ये। जो सी है, बेसिक है, कोबोल और जावा है, ये कौन सी भाषाएँ हैं? हाई लेवल लैंग्वेजेज की भाषाएँ हैं। ठीक है, भाषाएँ दो प्रकार की होती हैं, एक तो निम्न स्तरीय, एक उच्च स्तरीय। ठीक है, निम्न स्तरीय में मशीनी भाषा आती है और दूसरी असेंबली लैंग्वेज। और हाई लेवल लैंग्वेज बहुत सारी हैं, basic, COBOL, C, Pascal, ALGOL, ठीक है, लोग बहुत सारी हैं। मशीनी लैंग्वेज जीरो वन जीरो वन में होती हैं, इनको लिखना काफ़ी मुश्किल होता है, इनका अपडेट था असेंबली लैंग्वेज। और असेंबली लैंग्वेज में कुछ कोड दिए गए थे, ठीक है, और उन कोड को किसकी सहायता से बनाया गया था? असेंबलर की सहायता से डिकोड किया जाता था। असेंबली लैंग्वेज में क्या यूज किया जाता है? असेंबलर यूज किया जाता है। और हाई लेवल लैंग्वेज से मशीनी लैंग्वेज बनाने के लिए क्या यूज किया जाता है? कंपाइलर यूज किया जाता है। ठीक है, ये बेसिक क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे डायरेक्टली कि हाई लेवल लैंग्वेज से मशीनी भाषा कैसे बनाई जाती है, या सोर्स कोड से ऑब्जेक्ट कोड कौन बनाता है? कंपाइलर बनाता है। ठीक है, या असेंबलर बनाता है अगर असेंबली लैंग्वेज है तो। तो हमारी जो सी है, बेसिक है, कोबोल है, जावा है, वो किस प्रकार की लैंग्वेज है? हाई लेवल लैंग्वेजेज हैं। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़े से सबसे छोटे के क्रम में निम्नलिखित में से कौन सा लिस्टेड है? यहाँ पर मेमोरी दी गई है, ये बताना है कि बड़े से छोटी कौन सी दर्शा रहा है। ठीक है, बड़े से छोटी, तो जो सबसे बड़ी मेमोरी होती है वो होती है हमारी टेराबाइट। ठीक है, उससे छोटी होती है गीगाबाइट, और उससे छोटी होती है मेगाबाइट यानी एमबी, और सबसे छोटी इनमें होती है किलोबाइट केबी। अब देख लो, सबसे पहले टेराबाइट कौन से में दी गई है? इसमें दी गई है, इसमें दी गई है और इसमें दी गई है। फिर जीबी गीगाबाइट तो उसमें, इसमें नहीं दी गई, इसमें दी गई है, इसमें दी गई है। उसके बाद मेगाबाइट, इसमें किलोबाइट दे दी, इसमें मेगाबाइट दी गई है, तो ये सही है, ये भी सही है। इसका मतलब हमारा आंसर क्या है? डी है।
सबसे बड़ी मेमोरी है टेराबाइट, उसके बाद गीगाबाइट, उसके बाद मेगाबाइट और उसके बाद किलोबाइट सबसे छोटी मेमोरी है। या दूसरे शब्दों में कहें तो 1024 किलोबाइट मिलकर एक मेगाबाइट बनाते हैं और 1024 मेगाबाइट मिलकर एक गीगाबाइट बनाते हैं और 1024 गीगाबाइट मिलकर क्या बनाते हैं, एक टेराबाइट। ठीक है, यही प्रोसेस चलता रहता है आगे तक। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, टैली सॉफ्टवेयर किस, टैली सॉफ्टवेयर का प्रयोग किस काम के लिए किया जाता है? अगर आपने कंप्यूटर के पर काम किया है और टैली सॉफ्टवेयर कभी यूज़ किया है तो आप आसानी से बता दोगे। जो टैली सॉफ्टवेयर जो होता है हमारा, अकाउंटिंग के लिए यूज़ किया जाता है, अकाउंटिंग, ठीक है, अकाउंटिंग के लिए, अकाउंटिंग के लिए। अकाउंटिंग में होता क्या है, जो हमारी आय होती है, यानी जो हमारा, अ, इनकम होती है या व्यय होती है, जो हमारा खर्च होता है, ठीक है, इसका हिसाब रखने के लिए टैली का यूज किया जाता है कंप्यूटर के अंदर, ठीक है। और जैसे बैंक, बैंक वगैरह हैं, इस सॉफ्टवेयर का यूज करते हैं क्योंकि उनकी ज़्यादा जो आय और व्यय है वो बहुत ज़्यादा ट्रांजैक्शन होती रहती है ना, तो उनको अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर चाहिए, तो टैली या इस टाइप के सॉफ्टवेयर हैं वो इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। लेखा जोखा करने के लिए अकाउंटिंग का प्रयोग किया जाता है। तो जो टैली है वो किसमें यूज किया जाता है, अकाउंटिंग के क्षेत्र में। डीटीपी क्या है, डेस्कटॉप, डेस्कटॉप पब्लिशिंग। डीटीपी की फुल फॉर्म भी पूछ सकते हैं, डेस्कटॉप पब्लिशिंग, ठीक है। अगर आपको मान लिया कोई, अ, आपके डेस्कटॉप के लिए कुछ तैयार करना है, इमेज वगैरह, तो उसके लिए आपके जो सॉफ्टवेयर चाहिए उसको क्या कहते हैं, डेस्कटॉप पब्लिशिंग। जो डेस्कटॉप की इमेज वगैरह तैयार करते हैं अलग-अलग प्रकार से, वो क्या कहलाते हैं सॉफ्टवेयर, डेस्कटॉप पब्लिशिंग, ठीक है। तो टैली एक डेस्कटॉप पब्लिशिंग नहीं है, ये अकाउंटिंग के क्षेत्र के लिए यूज किया जाता है। संचार क्या होता है हमारा, कम्युनिकेशन होता है। जैसे आप फ़ोन से अगर किसी, किसी से बात करते हैं तो वो क्या कहलाता है, एक तरह का संचार है, वो कम्युनिकेशन है। आप जानकारी उसको दे रहे हो और वो जानकारी आपको दे रहे हैं, तो ये क्या है, संचार है एक तरह का। और नेटवर्किंग क्या होता है, दो चीज़ों को आपस में जोड़ना क्या कहलाता है, नेटवर्किंग कहलाता है। जैसे कंप्यूटर के केस में भी नेटवर्किंग होती है, अगर आसपास के कंप्यूटर आपस में जुड़े हैं तो वो क्या कहलाती है, लैन कहलाती है, लोकल एरिया नेटवर्क। और बहुत सारे कंप्यूटर जुड़े हैं आपस में, ठीक है, एक ही बिल्डिंग के जैसे, आ, या एक ही शहर के, तो वो कहलाता है वाइड एरिया नेटवर्क, ठीक है। और पूरे देश के या पूरे वर्ल्ड के जो कंप्यूटर हैं उनको एक साथ जोड़ दें तो वो क्या बन जाएगा, इंटरनेट।
हम इंटरनेट से जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो जो टैली है वो किसमें यूज किया जाता है? अकाउंटिंग के क्षेत्र में यूज किया जाता है, जहां हमारी आय व्यय खर्च बैंक स्टेटमेंट वगैरह देखते हैं, ठीक है। अब करते हैं इंग्लिश सेक्शन को। द खालिस्तान दिया है, उसके बाद were on the march for several days, ठीक है। अब यहाँ पर खालिस्तान में पूछा गया है कि जो खालिस्तान आया है उसमें क्या आएगा। द कौन थे, ऑफिसर थे, सोल्जर थे, आर्मीज थे या कैडेट्स थे on the march for the several days. जो सेंटेंस की लैंग्वेज है या जो सेंटेंस में हिंट दिए गए हैं उनके हिसाब से हमने क्या करना है, इनमें से एक है, और इनके मीनिंग के हिसाब से हमें जो ये वर्ड दिए गए हैं इनका मीनिंग भी देखना होता है कि यहाँ पर मोस्ट सुटेबल कौन है इसके हिसाब से, और जो ग्रामर को भी फॉलो कर रहा हो, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है officers, the officers were on the march for several days. तो ऑफिसर्स कौन होते हैं? उच्च रैंक के अधिकारी होते हैं, ठीक है, उच्च रैंक के अधिकारी होते हैं। तो उच्च रैंक के अधिकारी कभी भी मार्च नहीं करते। मार्च कौन करते हैं? निम्न स्तर के, ठीक है, निम्न स्तर के अधिकारी वो क्या करते हैं? मार्च करते हैं। तो ऑफिसर सही आंसर नहीं हो सकता, ठीक है। The soldier were on the march, ठीक है। अब सोल्जर क्या है? सिंगुलर है, एक सोल्जर की बात की गई है, ठीक है। तो सिंगुलर के साथ प्लूरल वर्ब दिखाई गई है यहाँ पर, ये नहीं आ सकता। इसका मतलब हमारा सोल्जर भी नहीं आएगा। The armies were on the march, armies क्या होता है? Group of soldier, group of army की अगर बात करें, अकेली आर्मी की, तो वो क्या होती है? ग्रुप ऑफ सोल्जर्स, यानी बहुत सारे सोल्जर्स का ग्रुप आर्मी। और ये कैसी होती है? सिंगुलर होती है। क्यों? क्योंकि ये ग्रुप को दिखा रही है, एक कलेक्टिव नाउन है ये। लेकिन यहाँ पर बात की गई है आर्मीज की, मतलब बहुत सारे ग्रुप्स हैं सोल्जर के, एक ग्रुप की बात नहीं कर रहे ये। हो सकता है एक किसी टाइप की आर्मी हो, दूसरी किसी टाइप की आर्मी हो। तो इसका मतलब आर्मीज ये किसको दिखा रहा है? प्लूरल को दिखा रहा है। तो वो डिफरेंट टाइप की आर्मी मार्च पर थी, ये बिल्कुल आ सकता है और हमारा आंसर भी यही है, ठीक है। The armies were on the march, ठीक है। इसके बाद आता है कैडेट्स। कैडेट्स का मतलब होता है जैसे कोई ट्रेनिंग कर रहा है, ठीक है, तो उसको कैडेट कहते हैं हम। ट्रेनिंग का दूसरा नाम क्या होता है? कैडेट, ठीक है। जैसे उसको कह सकते हैं सैनिक, छात्र, छात्र सैनिक कह सकते हैं, जो मतलब अभी सैनिक न बना हो, तो जो सैनिक न बना हो वो मार्च पर जाएगा, इसकी संभावना बहुत ही कम होती है, या कह सकते हैं कि नहीं जाता है। तो आ, मार्च कौन करती हैं? आर्मी करती हैं, ठीक है। अगर यहाँ पर वाज होता वाज होता तो हमारा आंसर क्या हो जाता? Army. The army was on the march. लेकिन अगर आर्मीज की बात की गई है तो इसलिए यहाँ पर इसने वर लगा दिया है। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा the armies were on the march for several days. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the sentence given below contains one or more mistakes. नीचे दिए गए सेंटेंस में एक या एक से ज़्यादा गलतियाँ हो सकती हैं। आइडेंटिफाई द करेक्ट सेंटेंस, सही सेंटेंस का पहचान करो। ठीक है, अब सेंटेंस दिया गया है learning the French is not easy. अब इसको हमने सही करना है, इसमें कुछ एरर है एक या एक से ज़्यादा। तो एरर फाइंड आउट करने के लिए इसकी ग्रामर को देखेंगे हम। सेंटेंस दिया है learning the French is not easy. तो सबसे पहले वर्ब देखिए हमने is, what is not easy, learning French. ठीक है, लर्निंग द फ्रेंच। तो फ्रेंच क्या है? सिंगुलर है, सिंगुलर के साथ सिंगुलर वर्ब लगाई गई है, इसका मतलब इज तो सही है। और ये कह रहा है कि फ्रेंच को सीखना आसान नहीं है। ठीक है, दूसरा फ्रेंच क्या है? एक फ्रेंच एक लैंग्वेज है। फ्रेंच क्या है? एक लैंग्वेज है, और लैंग्वेज से पहले कभी भी द नहीं आता। अगर आपने रूल नहीं देखा है, आपने आर्टिकल के वीडियो नहीं देखे हैं तो एक बार उनको ज़रूर देख लें, काफ़ी अच्छे बनाए थे। उसमें आपको बताया था कि जैसे कोई भी लैंग्वेज हो उससे पहले द नहीं आता। जैसे हिंदी है, इंग्लिश है, आपने कहीं ऐसा लिखा हुआ देखा है द हिंदी? ठीक है, कहीं नहीं मिलेगा, अगर वो है तो भी गलत है। तो इसका मतलब लैंग्वेज से पहले द नहीं आता, क्योंकि सीखने की बात कर रहा है वो, तो द नहीं आएगा। तो द नहीं आएगा तो सही सेंटेंस हो जाएगा learning French is not easy. देखो ये कौन से में दे रखा है, learning French is not easy, A में ही दे रखा है। लर्निंग ऑफ द फ्रेंच, यहाँ पर द रख दिया इसने। फ्रेंच लर्निंग, यहाँ पर सेंटेंस का स्ट्रक्चर ही घुमा दिया इसने, is not easy. It is not easy to learning the French, यहाँ पर फिर से द का यूज कर लिया। इसका मतलब हमारा सेंटेंस जो ए है वो बिल्कुल सही है, learning French is not easy. ठीक है, आर्टिकल का केस लगाया गया था इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है identify the meaning of the idiom to cut corners. To cut corners जो ईडियम है उसका मतलब क्या होगा? देखो टू कट कॉर्नर्स का मतलब क्या होता है? पैसा बचाने के कदम उठाना, पैसा बचाने के लिए प्रयास करना, वो क्या क्या होता है? टू कट कॉर्नर्स।
ठीक है, यानी अपने कोनों को कट कर देना। देखो पैसा बचाने के लिए मान लिया हम खर्चा कर रहे हैं इस तरीके से, तो हम क्या करते हैं कि भाई इस बार बचत करेंगे तो अपने खर्चे हम कम कर देते हैं, तो वो क्या कहलाता है हमारा, कोने को काटना कहलाता है। यानी जो गैर ज़रूरी खर्चे होते हैं या जिनको हम स्किप कर सकते हैं उनको क्या करते हैं, कट कॉर्नर्स करते हैं उन खर्चों को। यानी पैसे बचाने के लिए हम क्या करते हैं, टू कट द कॉर्नर्स। यानी to cut the corners idiom का मतलब है take steps to save the money. To cut corners, take steps to save the take steps to save money. ठीक है, क्योंकि स्पेसिफिक मनी की बात नहीं की गई है तो दा नहीं लगाया। ठीक है, दा का तो यही रूल है, अगर स्पेसिफिक की बात की गई है तो ही दा लगेगा। तो कट कॉर्नर्स का मतलब क्या है, पैसे बचाना, और पैसे बचाने के लिए कदम उठाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है the antonym of boring is. Boring का एंटोनिम मतलब विपरीतार्थी क्या है। बोरिंग का मतलब क्या होता है, उबाऊ, मतलब जिससे आप उब जाएं, जो आपको अच्छा ना लगे, वो क्या कहलाता है, बोरिंग कहलाता है। तो इसका उल्टा क्या होगा, इसका उल्टा होगा मज़ेदार। ठीक है भाई, जिसमें आपको मज़ा आए, वही तो उबाऊ का उल्टा हो गया। अब मज़ेदार जिसका भी मीनिंग है वो इसका क्या हो जाएगा, एंटोनिम हो जाएगा। तो ब्रेव का मतलब बहादुर, काइंड का मतलब दयालु, इंटरेस्टिंग का मतलब मज़ेदार, और इंटेलिजेंट का मतलब बुद्धिमान। तो इंटरेस्टिंग का मतलब क्या होता है, मज़ेदार। तो बोरिंग का जो एंटोनिम होगा वो क्या होगा, इंटरेस्टिंग। ब्रेव मतलब बहादुर, काइंड मतलब दयालु, और इंटेलिजेंट मतलब बुद्धिमान। तो बोरिंग का एंटोनिम क्या है, इंटरेस्टिंग, या यूं कह सकते हैं इंटरेस्टिंग का एंटोनिम क्या है, बोरिंग। उबाऊ और मज़ेदार एक दूसरे के विपरीतार्थी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है द बस, उसके बाद ये वर्ब दी गई है, इसकी फॉर्म हमने भरनी है इसके अंदर। Meet with an accident yesterday, कह रहा है कि एक बस का, द बस मतलब स्पेसिफिक बस है कोई, बस का एक्सीडेंट कल हुआ। ठीक है, ये सेंटेंस दिया गया है। तो यस्टरडे जहां भी दिया जाए, देखो अगर सेंटेंस में लास्ट और यस्टरडे वर्ड दिया गया है तो बिना सोचे समझे जो भी वर्ब आएगी वो किस फॉर्म में आएगी, वर्ब की सेकंड फॉर्म में आएगी, सिंपल पास्ट में आएगी। जो हमारे टेंस के वीडियो लेक्चर कराए थे उनमें एक एक अच्छे से समझाया था। अगर आपके कीवर्ड लास्ट और यस्टरडे हैं तो वर्ब की सेकंड फॉर्म आएगी हमेशा। वर्ब की सेकंड फॉर्म यानी सिंपल पास्ट। तो मीट की सेकंड फॉर्म क्या हो जाएगी, मीट की सेकंड फॉर्म क्या होती है, मेट। मीट फर्स्ट फॉर्म है, सेकंड फॉर्म होती है मैट, और थर्ड फॉर्म भी मैट ही होती है। ठीक है, तो सेकंड फॉर्म क्या हो जाएगी, मैट। अब देखो इज मीटिंग, ये तो कंटिन्यू कर रहा है, अब भी बात कल की है, मीटिंग ये भी कंटिन्यू कर रहा है, मैट सही है। मीट्स ये क्या कर रहा है, प्रेजेंट को दिखा रहा है, जबकि बात की कब की की है इसने, यस्टरडे की की है।
तो यस्टरडे और लास्ट जहाँ भी आ जाएं वर्ब की सेकंड फॉर्म आप भर दोगे। The bus met with an accident yesterday. Next question है pick out the rightly spelled word. जो वर्ड सही तरीके से स्पेल किया गया है वो उसको आपने चुनना है, ठीक है, यही मीनिंग है इसका। पिक आउट का मतलब होता है चुनना, द राइटली स्पेल्ड वर्ड जिसको सही स्पेल किया गया है। तो जो कमेटी की स्पेलिंग दी गई है यहाँ पर, कमेटी के लिए मैं आपको बता देता हूँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट स्पेलिंग वर्ड है ये। कमेटी के अंदर एक तो एम आएगा और एक टी आएगा और एक ई आएगा, ठीक है। तो जो लास्ट में जो एम, टी और ई आएंगे ये दो दो बार आएंगे, यानी डबल डबल आएंगे। एम भी डबल आएगा, टी भी डबल आएगा और ई भी डबल आएगा, और इनके बीच में आई आएगा, वो क्या आएगा, सिंगल आएगा। आई कितने बार आएगा, सिर्फ एक बार आएगा, यही इसका रूल है। M T E double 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 आएगा, ठीक है। अब देख लो किसमें है डबल, एम डबल है, आई सिंगल है, टी सिंगल है, इसका मतलब ये गलत हो गया, क्योंकि एम, टी और ई तो डबल आएंगे ही आएंगे। एम डबल है, टी डबल है, ई डबल है, ये सही है। एम डबल है, ये तो टी ई दोनों ही सिंगल दे दिए, गलत। एम सिंगल है, टी डबल है, ई डबल है, यानी एम सिंगल दे दिया तो गलत। तो कमेटी की जो स्पेलिंग होती है वो होती है C O double M I double T और डबल ई, यानी एम, टी और ई डबल आएंगे, इनको ही सिंगल करके वो प्रॉब्लम बनाता है, ये डबल आएंगे, आपको याद रखना है। आज का ये वीडियो लेक्चर यहीं समाप्त होता है। कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, अगर पसंद आया है तो दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, जय हिंद।